वंदे पुरुषोत्तमम। सात नवंबर सन उन्नीस सौ बावन की बात है। श्री प्रफुल्ल कुमार दा लिखते हैं कि आज श्री श्री ठाकुर की तबीयत खूब खराब है। बदन में दर्द, शरीर अवसन्न व दुर्बल, खूब हल्का बुखार है। रात्रि वे तंबू में बैठे हैं। तारक दा बंदोपाध्याय, स्मरजित दा घोष, निखिल घोष, प्रफुल्ल आदि उपस्थित हैं। हठात श्री श्री ठाकुर बोले, मेरे मस्तिष्क में इसी क्षण शब्द हो रहा था। कोई कहीं मानो खूब आर्त चित्कार कर रहा है। संध्या मंत्र को माँ की मृत्यु के तीन दिन पहले लिखा गया था। यह सुनकर माँ खूब खुश हुई थी। इसीलिए उक्त चीज पर मुझे खूब प्रीति है। माँ से सुना था, इसीलिए वह मेरे लिए अर्घ होकर है। मनुष्य सुखी होना जानते नहीं हैं, इसीलिए सुखी नहीं होते हैं। दुख में भी जो क्या सुख है उसे वे उपभोग नहीं कर पाते हैं। जो विरह के अग्निताप में जलकर मरते हैं, उनका मन पूर्ण में स्थिर रहता है। माँ चली गई है, किंतु उस कष्ट को भूलने की इच्छा नहीं होती है। प्रतीत होता है कि यह व्यथा ही मानो मेरी माँ है। श्रेय के लिए जो दुख वहन है वह जीवन को रसीला बना देता है, अन्यथा दुख के अंतर सूख जाता है। प्रेष्ठ के लिए दुख व उत्कंठा भोग में भी एक गंभीर तृप्ति है। व्यभिचारिणी भक्ति अच्छी नहीं है। सबसे बसिए, सबसे रसिए, सबका लीजिए नाम। मनुष्य इष्ट स्वार्थी होने पर सारी चीज़ों का ही रंग बदल जाता है। उस समय मेरे जो कुछ आत्मीय स्वजन, बाल बच्चे, गाय बछड़ा, भेड़ बकरी, रुपए पैसे सभी उन्हीं के लिए हो जाते हैं। तत्पश्चात सुरेश बाबू चौधरी, कुमारेश बाबू, अशोक दा, अरविंद दा बंदोपाध्याय आदि आए। बातचीत के सिलसिले में श्री श्री ठाकुर ने कहा, स्वामी स्वार्थनी स्त्रियां ही जानती हैं कि दुख में भी क्या सुख है। सीता, सावित्री, बेहुला, चिंता ये सभी जानती थीं कि स्वामी के लिए दुख भोग करके भी उसमें कितना सुख है। दुख में सुख बोध हमारा नहीं है। क्षुधा नहीं लगने पर क्या खाने का स्वाद उपभोग किया जा सकता है? अंग्रेजी में कहावत है, hunger is the best sauce. क्षुधा सबसे बढ़कर रुचिकर उपकरण है। क्षुधा के समय खाने में जो स्वाद होता है वह मानो स्वर्गीय स्वाद है। कारण वह विधान की चाहत है। लोभ की चाहत में स्वाद बोध, प्रवृत्ति की चाहत में स्वाद बोध अलग चीज है। अपना भाग्य हम स्वयं बनाते हैं, भजना जैसा भाग्य भी वैसा। कुमारेश बाबू ने पूछा कि भजना का अर्थ क्या है? जप, ध्यान, योग इत्यादि होता है? श्री श्री THAKUR ji बोले, सभी तो योग है। योग रखकर जो किया जाता है वही भजना है। उस समय सब कुछ ही उनके लिए हो जाता है। जनार्दन दा ने पूछा कि जीवंत आदर्श की क्या आवश्यकता है? आइडिया भाव लेकर ही तो चल सकता है। श्री श्री THAKUR ji बोले, आइडिया भाव मनुष्य को इडियट, बेवकूफ बना देता है। जीवंत मनुष्य उसे जीवंत बना देता है और वह विकसित हो जाता है।
जनार्दन दा ने पूछा कि कंप्लीट सरेंडर, पूर्ण आत्मसमर्पण तो एक दिन में नहीं होता है। श्री श्री THAKUR ji बोले, अरे साला पागल, कंप्लीट सरेंडर, हाफ सरेंडर, पूर्ण आत्मसमर्पण, अर्ध आधा आत्मसमर्पण, उससे तुम्हारी क्या जरूरत है? जानोगे तुम्हारे ठाकुर ही तुम्हारा सब कुछ है। जनार्दन दा बोले कि प्रवृत्ति छोड़ती नहीं है, वह आत्मसमर्पण करने नहीं देती है। श्री श्री THAKUR ji बोले, प्रवृत्तियां तुम्हारा चाकर नौकर हैं, अपना ईगो अहम उसमें ऑब्सेस्ड अभिभूत होने पर तो तुम छोटे लोगों का चाकर बन गए, उससे तुम्हारा लाभ क्या है? प्रवृत्तियों को चाकर बना पाने में ही तुम्हारा लाभ है, उससे सिर्फ अपने को लाभ नहीं है, सपरिवेश सभी को ही लाभ है। जनार्दन दा बोले कि दीक्षा का कोई काल भी है? श्री श्री THAKUR ji बोले, मृत्यु का कोई काल भी होता है? मैं कहता हूँ सभी दीक्षित हों, किंतु कारण से दीक्षा के लिए खींचातानी करना ठीक नहीं। तुम्हारे द्वारा मनुष्य सुखी हो, संदीप्त हो, प्रीत हो, तृप्त हो, उसके माध्यम से ही वह चीज विकसित हो जाए। मनुष्य को बिना मनुष्य चल नहीं सकता है। तुम लोग परस्पर आत्मीय संबंध में समृद्ध हो उठो। तुम मनुष्य से प्रेम करो, तुम्हारा प्रेम ही मनुष्य को विस्तार का पथ दिखावे। अशोक दा बसु ने पूछा कि सभी को क्या दीक्षित करने की जरूरत है? श्री श्री THAKUR ji बोले, एक तिनका तक को भी दीक्षित कर दो, जितना दीक्षित होगा उतना ही अच्छा है, वह व्यष्टि परिवार समाज सभी के हित में ही होगा। अशोक दा ने कहा कि स्त्रियों का उपनयन क्यों नहीं होता है? श्री श्री THAKUR ji बोले, बहुत दिन पहले ऐसा होता था, विवाह के माध्यम से ही उसके सभी संस्कारों की परिपूर्ति हो जाती है। कुमारेश बाबू ने कहा कि किसी भी मनुष्य को खूब बड़ा होने के बावजूद विशेष मामले में अस्वाभाविक दुर्बलता देखी जाती है। श्री श्री THAKUR ji बोले, वहां कर्ण की तरह वह मरा हुआ है, ऐसा प्रतीत होता है। कुमारेश बाबू ने पूछा कि क्यों ऐसा होता है? श्री श्री THAKUR ji बोले, अवदमन रहता है, कितनी तरह के कारण रहते हैं, उस जगह में आने से ही वैसा हो जाता है। कुमारेश बाबू, दो बंधुओं में ईर्ष्या क्यों होती है? श्री श्री ठाकुर, हिनमन्यता रहती है। कुमारेश बाबू, मनुष्य मुख से अच्छा बोलने पर भी अच्छा काम क्यों नहीं करता है? श्री श्री THAKUR ji बोले, स्वार्थ प्रणोदित होकर रहने के कारण। सात्वती, मार्च 2009, पेज संख्या 567 से। जय गुरु।